दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करेंगे एक ऐसे अजीबो गरीब जीव की जिसके तीन दिल और नौ दिमाग होते हैं जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना नौ दिमाग वाला ये होश्यार जीव कोई और नहीं बलकी ऑक्टोपस है ये आठ बुजाओं वाला होता है जिस वज़ा से हमारे प्यारे देश भारत में इसे अश्टबाहू भी कहा जाता है चलिए जानते हैं ऑक्टोपस के कुछ अजीबो गरीब तत्यों के बारे में अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हमसे हमेशा अपडेटड रहने के लिए बेल आइकन को दबाना भी ना भूले तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं ओक्टोपस एक बहुत ही खतरनाक समुदरी जीव है इनकी हर प्रजाती खतरनाक नहीं होती है मगर हां कुछ प्रजातियां जहरीली अवश्य होती है जिनके काटने से इनसान की मौत भी हो सकती है ओक्टोपस डेविल फिश के नाम से भी जाना जाता है ये बिना हड्डियों वाले जीव होते हैं नौ दिमाग होने के कारण ये जीव सबसे बुद्धिमान माने जाते हैं और इनमें नियूरॉन की मात्रा मिलियन्स में होती है बगर इनको पानी से बाहर निकाल दिया जाए तो ये जीवित नहीं है सकते हैं ओक्टोपस जीव की 300 से भी अधिक प्रजातिया धर्ती पर पाई जाती है और बड़े-बड़े महासागरों और जीलों में पाई जाते हैं दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इनका खून नीला होता है इनकी आठो बुजाएं सर से जुड़ी होती है जिसकी मदद से ये अपने शिकार को पकड़ने में अधिक सक्षम होते हैं इनकी उम्र की बात की जाए तो बहुत ही कम होती है एक आक्टोपस कम से कम 6 महीने तक और ज्यादा से ज्यादा 5 साल तक ही जी सकता है जब इनका जन्म होता है तो इनका आकार 1.5 से 3.2 मिलिमीटर तक होता है आक्टोपस में एक बात बड़ी अजीब होती है कि जब उनको बहुत तेज भूख लगती है तो ये अपनी भुजाओं को खाकर भी अपना पेट भर लेते हैं और एक बात बड़ी कमाल की ये है कि आक्टोपस की भुजाएं कटने के बाद वापस से उग जाती है अगर इनकी क्षमता की बात की जाए तो बड़े आक्टोपस शार्प की कुछ प्रजातियों को भी मारने की क्षमता रखते हैं आप लोगों को जानकर आश्चर्य होगा कि आक्टोपस अपनी त्वचा के रंग को एक सौ से भी ज्यादा बार बदल सकता है और इनमें क्षमता होती है ये तीन सेकंड से भी कम समय में अपने रंग और आकार को बदलने में सक्षम होते हैं ऐसा ये तब करते हैं जब इनको अपने आस-पास खत्रे का अंदाजा होता है और अपने रक्षा करने के लिए एक विशेश प्रकार के केमिकल का इस्तमाल करते हैं और अपने नीले खून का फुबारा भी छोड़ते हैं जो पानी में मिलकर काली स्याही का धुआ बन जाता है ये केरोसिन नामक केमिकल पैदा करता है जिसके चलते शिकारी के आखों में जलन होती है और ये इस तरह से अपना बचाव करते हैं सबसे ज्यादा मिलने वाला ओक्टोपस वैल्गरिस आक्टोपस है जिसकी लंबाई 12 से 36 इंच होती है और इनका वजन 3 से 10 किलोग्राम तक होता है दुनिया में सबसे छोटा ओक्टोपस वुलफी ओक्टोपस है जिसकी लंबाई मात्र 1 इंच और वजन 1 ग्राम होता है 16 फीट और वजन 50 किलोग्राम होता है। ओक्तोपस से जुड़ा ये रोचक तथे जान के आपको हैरानी अवश्य होगी की वर्ष 1957 में साउथ कनाड़ा में दुनिया का सबसे बड़ा ओक्तोपस मिला था जिसका वजन 272 किलोग्राम और जिसकी भुजाएं 8.5 मीटर लंबी थी। इनकी समझदारी की बात करे तो इतने समझदार होते हैं कि किसी भी समस्या को आसानी से सुलजा लेते हैं और किसी भी काम को बड़ी ही सलता से सीख लेते हैं। अपने बचाव के लिए बड़ी ही आसानी से अपने शिकार को चक्मा भी दे देते हैं। इसके अलावा समुद्री जीव, घोंगा, कच्छुआ, केकड़ा इत्यादी का शिकार करके उन्हें अपना भोजन बनाते हैं मादा ओक्तोपस की बात की जाए तो ये एक बार में एक लाख से भी ज्यादा अंडे देती है और उनकी रक्षा के लिए अपनी जान लगा देती है जिसके चलते में भोजन की तलाश में भी नहीं जाती है शिकारियों से बचाने के लिए और समुद्रों में तेज पानी के बहाव से उन अंडों की रक्षा करती है अश्टबाहू का पोमल, गोलाकार या अंडाकार शरीर 10 सेंटीमीटर से लेकर करीब 25 फुट तक लंबा हो सकता है इसमें कवच नहीं पाया जाता है या अविक्सित होता है चीन और इटली में इसका भोज़ पदार्थ के रूप में प्रयोग होता है सभी अश्टबाहू जहरीले होते है परन्तु सिर्फ नीले चले वाले ओक्तोपस का विश्षी मनुष्य के लिए घातक होता है जिसके काटने से इंसान की मौद भी हो सकती है उम्मीद करते हैं आपको कुछ नई जानकारी जरूर ही मिली होगी अगर आपको हमारे विडियो पसंद आते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हमारी फिर मुलाकात होगी अगले विडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखे खुश रहे जय हिंद